Hi friends, good morning. आज हम जानेंगे multimeter की सहायता से प्रतिरोध का मापन कैसे किया जाता है और इसकी इसका सर्किट डायग्राम भी देखेंगे तथा जानेंगे किस प्रकार से multimeter से प्रतिरोध का मापन किया जाता है। तो आइए जानते हैं कि multimeter में जानते हैं दो टर्मिनल होता है, ए और बी। मान लीजिए इसमें दो टर्मिनल है ए और बी, और इसमें शंट में प्रतिरोध जुड़े होते हैं तथा इसमें एक वेरिएबल resistance का हम प्रयोग करते हैं तथा हमारी एक इसमें galvanometer होती है जो कि दर्शाती है कि मतलब परिपथ में धारा बहती बहती है या नहीं बहती है। ठीक, तो आइए जानते हैं। जैसे कि जानते हैं जब मीटर के प्रतिरोध का मापन किया जाता है तो जिसके इसके मतलब multimeter के दो आउटपुट टर्मिनल होते हैं ए और बी। जब इसको शॉर्ट सर्किट यानी लघुपतित किया जाता है तो परिपथ में अधिकतम धारा प्रवाहित होती है। उस समय galvanometer का पूर्ण विक्षेपण होना चाहिए। जो galvanometer होता है उसमें उसमें मतलब उसका विक्षेपण होना चाहिए। ठीक, तो जैसे हमारा जैसे ए और बी पे हम मान लीजिए कोई प्रतिरोध है उसका मापन कर रहे हैं तो मान लीजिए उसका मान शून्य है। अगर उसका मान शून्य है तो galvanometer जो है ये इसमें galvanometer जो है आर एक्स का मान शून्य है। इस परिपथ में शून्य समायोजन के लिए सामान्यतः galvanometer के श्रेणी में एक जैसे कि एक वेरिएबल रजिस्टर लगा रहता है। तो जब हम ए बी को शॉर्ट सर्किट करते हैं तो संकेतांक जो है वो शून्य ओम पर आ जाता है, जिससे हमें पता चल जाता है कि हमारा resistance जो अज्ञात है वो, वो जीरो ओम का है। तो galvanometer के लिए जैसे वांछित धारा से अधिक शंट एस माप एस द्वारा मापी जाती है, पास हो जाती है। मतलब एक multimeter में प्रतिरोध का मापन कई रेंजों में किया किया जाता है। जैसे हमारा दस ओम हो गया, एक किलो ओम हो गया, दस किलो ओम हो गया, सौ किलो ओम हो गया इत्यादि होते हैं। इसी द्वारा हम प्रतिरोध का मापन करते हैं। तो जैसे हम जानेंगे कि मल्टी ये तो रहा multimeter की वर्किंग, कैसे मापा जाता है। तो आइए अब हम जानते हैं multimeter की विशेषताएं। मल्टी एक एनालॉग multimeter की क्या क्या विशेषताएं होती हैं, तो इसकी आइए जानते हैं इसकी सेंसिटिविटी। तो एनालॉग multimeter की सेंसिटिविटी ऑन डी सी होती है हमारी तीस kilo ohm per volt. Analog multimeter की सेंसिटिविटी ऑन डी सी होती है तीस किलो ओम पर वोल्ट होती है और डी सी वोल्टेज रेंज होता है टू पॉइंट फाइव वोल्ट से लेके two point five kilo volt और ए सी वोल्टेज रेंज होता है इसका फाइव वोल्ट से two point five kilo volt और सेंसिटिविटी ऑन ए सी के लिए होता है two point five kilo ohm से नहीं two point five kilo ohm per volt होता है।
और D C current range current range इसकी होती है चार माइक्रो एम्पियर से दस एम्पियर तक। और ए सी करंट रेंज होती है सौ माइक्रो एम्पियर से दस एम्पियर तक। और resistance रेंज होती है एक ओम से दस किलो ओम तक। ठीक दोस्तों, और इसकी एक्यूरेसी देखिए D C voltage and current पे होती है, फुल स्केल डिफ्लेक्शन होता है। और फ्रिक्वेंसी रिस्पांस जो होता है इसका प्लेटफॉर्म में twenty hertz to forty hertz forty kilo hertz in two point five volt to five volt range. ठीक, और इसकी बैटराइज रिक्वायर्ड होती है वन पॉइंट फाइव वोल्ट से एंड नाइन वोल्ट से। ये रही इसकी स्पेसिफिकेशन यानी एनालॉग multimeter की विशेषताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। Thank you.